Hello guys, welcome to my super awesome channel Daily Food Blog with simple recipes. Friends, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नॉर्मल और सिंपल सी रेसिपी लेके, वो है भटूरास डोनट्स। इसके लिए हमें चाहिए मैदा, के साथ ही ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट को मिक्स कर लेंगे, बाद ही ऐड करना है दही। तो ये डिपेंड करता है, आप दही अलग से सिर्फ दही यूज़ कर सकते हो और या तो दही और वाटर 50-50 प्रोपोर्शन में भी यूज़ कर सकते हैं। मैदा अगर पूरा दही से ही आप बनाते हो, भटूरा बहुत ही सॉफ्ट और टेंडर बनने वाले हैं। अभी इसके साथ ऐड करेंगे बेकिंग सोडा या तो बेकिंग पाउडर, कुछ भी आप ले सकते हो। Baking powder 2 teaspoon, baking soda 1 teaspoon. Baking powder और बेकिंग सोडा को अच्छी तरह से दही में मिला लेंगे। जैसे ही हम मिलाना शुरू किया है, ये बबल्स आने लग गया है, मतलब फिज आ चुका है। मिलाने के बाद जैसे ही फिज आ जाए, दही और मैदे को मिला के एक डो बना लीजिए। अगर ज़रूरत पड़ता है तो आप फिर से दही ऐड कर सकते हो। दही ऐड नहीं करना चाहते तो पानी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैदे को बना लेंगे। मैदा ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है, मैदा सॉफ्ट ही बनेगा, मतलब उतना गीला गीला भी नहीं, लेकिन उतना सख्त आटा भी नहीं। नॉर्मल जैसे रोटी का आटा बनता है वैसा ही बनेगा, लेकिन थोड़ा सॉफ्ट। अभी ढक के रख देंगे 30 मिनट। कढ़ाई में तेल चढ़ा देंगे, रख देंगे थोड़ा गर्म होने के लिए। और इधर हम लोइया काट लेते हैं। इक्वल प्रोपोर्शन में हम लोग को डिवाइड करना है, तो पहले हम इसको छुरी से इक्वल प्रोपोर्शन में डिवाइड कर देते हैं। तो मेरा डिवाइड हो चुका है, तो उनमें से एक ही लोई हम ले लेते हैं। लोई को अच्छी तरह से बेल लेंगे, लेकिन उतना पतला पूरी जैसा पतला नहीं होगा, पूरी से थोड़ा, मतलब 2 पूरी मिला के एक होगा। लोई में से छोटा सा एक बॉल तोड़ के हम तेल में डालेंगे, ताकि तेल कितना हीटेड हुआ है वो चेक करने के लिए। अब डाल देंगे हमारा भटूरा। भटूरा को डालते ही जल्दी पलटना नहीं है, क्योंकि अभी ये पूरा सॉफ्ट है। कुछ टाइम देंगे उसे ताकि नीचे वाला साइड थोड़ा कड़क हो जाए। अभी इसको पलट देंगे, क्योंकि नीचे वाला साइड हल्का सा ब्राउन हो चुका है। तो दोनों साइड में ही ब्राउन करके तल लेना है। अगर आपको इतना ज़्यादा कलर पसंद नहीं है तो थोड़ा लाइट करके आप तलेंगे। जैसा कलर आपको पसंद है, मुझे इतना कड़क पसंद है, मैं इसलिए मैं इतना डार्क फ्राई कर रही हूँ। तो ऐसे ही करके बाकी जितने सारे भटूरे हैं सारे के सारे हम फ्राई कर लेंगे। एक मैं आपके लिए हल्का फ्राई कर रही हूँ, जैसे वो कलर वाइट वाइट दिखेगा। जैसे मैं देखिए ब्राउन पूरा नहीं हुआ है, पहले मैंने इसको पलट दिया, मतलब इससे ये नहीं कि वो कच्चा है, मैंने थोड़ा लाइट करके उसको तला हुआ है। देखिए जैसे वाइट वाइट है। अगर आपको ये कलर पसंद है सुनहरी वाली, तो यही वाला आप जैसे ऐसे कलर आ जाए आप उसको पलट के उठा लीजिए। तो ऐसे करके मैं सारे के सारे भटूरे तल ले रही हूँ। तो हो गया बस गर्मा गर्म भटूरे तैयार। छोले के साथ परोस दीजिए। चाहे तो आप अचार भी ऐड कर सकते हैं। अभी बनाएंगे हम लोग डोनट। सेम भटूरे वाला डो ही यूज़ करेंगे। एक मोटी वाली पेड़े हम लोग तोड़ लेंगे। ये पेड़ा थोड़ा मोटा होना है क्योंकि डोनट बनाना है। तो पेड़े को हम पहले बेल लेते हैं।
ये इतना बड़ा भी नहीं होगा, जितना बड़ा डोनट का साइज़ आप चाह रहे हो उतना ही बड़ा आप इसे बनाएं। देखिए मेरा पेड़ा बन चुका है, लेकिन उतना पतला भी नहीं हुआ है। अभी एक बड़ी वाली कटोरी की सहायता से डोनट के साइड को हम राउंड करके सर्कल जैसा काट लेंगे, थोड़ा दबा के। अभी कटोरी को निकाल देते हैं। देखिए कितना एकदम पूरा सर्कल बन चुका है। अभी एक छोटी वाली ग्लास लेके बीच वाला डोनट का राउंड शेप निकाल लेना है, तो वो मैं निकाल चुकी हूँ। अभी इसको सिर्फ फ्राई करना है, तो बन गया आपका डोनट का बेस। तो तेल में वही सेम ऑयल में मैं फ्राई कर रही हूँ। तो इसको थोड़ा धीरे धीरे फ्राई करना है क्योंकि ये मोटा पेड़ा था। तो आप फ्लेम थोड़ा नीचे रखिए, ऐसे ही फ्राई हो जाए आपका गर्मा गर्म डोनट भी तैयार। अभी इसको आपके मुताबिक इसको डेकोरेट कर सकते हैं। चॉकलेट गनाश से ऊपर से कोट कर लीजिए और ऊपर से स्प्रिंकलर्स डाल दीजिए, बन गया आपका डोनट। ये आप चॉकलेट सॉस से भी कर सकते हैं या तो स्ट्रॉबेरी सॉस से भी कर सकते हैं। ट्राई करके ज़रूर देखिए, अमेजिंग एंड सिंपल रेसिपी। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए।
Smash the subscribe button and don't forget to click on the bell icon to stay updated. I will see you next time. Till then, bye.